हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज हम पढ़ने वाले हैं reproduction in fungi. आगे की दो वीडियोस में हमने देखा था जनरल कैरेक्टर्स ऑफ fungi और इन मोड ऑफ न्यूट्रिशन और उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बारे में हमने पढ़ा था। और आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं reproduction in fungi. ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हम देखेंगे eucarpic और holocarpic fungus. देखेंगे कि eucarpic fungus क्या होती है और holocarpic fungus क्या होती है। eucarpic fungus वो फंगस होती है जिसमें क्या होता है, जो फंगस का माइसीलियम होता है उसका सिर्फ एक पार्ट, माइसीलियम का कोई भी एक पार्ट, कोई भी vegetative mycelium का एक पार्ट क्या बनाता है, reproductive unit का फॉर्मेशन करता है, उसको हम बोलते हैं eucarpic fungus. ठीक है, ये जनरली हमें मोस्ट ऑफ the fungi में हमें यू यही मेथड देखने को मिलता है कि वो eucarpic fungus होती है। बट इन unicellular fungi में हमें क्या देखने को मिलता है, यूनिसेलुलर है तो उनमें तो सिर्फ एक सेल प्रेजेंट है ना, तो उस केस में क्या होता है, जो कंप्लीट एक सेल है, जो कंप्लीट vegetative cell है होता है, वो किस में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, reproductive unit में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं holocarpic fungus. ठीक, और जो fungi होती है they reproduce by vegetative asexual and sexual means. जो फंगस होती है वो वेजिटेटिवली भी रिप्रोड्यूस करती है, एसेक्सुअली भी और सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करती है। ठीक है, वेजिटेटिव reproduction किसके थ्रू होगा, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होगा, फिशन के थ्रू होगा, बडिंग के थ्रू होगा। और generally twenty percent of the fungi जो होती है वो किसके थ्रू रिप्रोड्यूस करती है, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करती है, एसेक्सुअल मीन्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करती है। ठीक है, जो asexual reproduction होता है वो हमेशा फेवरेबल कंडीशन पे ही होगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोग इस पॉइंट को नोट कर लीजिए। जो asexual reproduction होता है वो टेक प्लेस करता है फेवरेबल कंडीशंस के टाइम पे, जिसमें क्या होता है, वैरायटी ऑफ spores बनते हैं। ठीक है, asexual reproduction किसके थ्रू होता है, spores के थ्रू होगा fungi में। और वो कब टेक प्लेस करेगा, फेवरेबल कंडीशन पे, जब फंगस को प्रॉपर अमाउंट में फूड मिल रहा होगा, प्रॉपर मॉइस्चर मिल रहा होगा, ठीक है, प्रॉपर ग्रोथ फैक्टर्स उसको मिल रहे होंगे, तो वहाँ पे फंगस क्या करेगी, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगी। जो spores बनेंगे वो क्या होंगे, यूनिसेल्यूलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेल्यूलर भी हो सकते हैं। ठीक है, अगर spores किसी स्ट्रक्चर के अंदर बन रहे होते हैं, जैसे पिकनीडिया और स्पोरेंजिया के अगर अंदर बन रहे हैं तो उनको हम बोलते हैं endogenous spores. ठीक है, endogenous स्ट्रक्चर। और अगर कुछ spores जो किसी स्ट्रक्चर के बाहर बन रहे होते हैं तो उसको हम बोलते हैं exogenous स्पोर। जैसे स्पोरोफोर और कोनिडियोफोर के बाहर बन रहे होते हैं स्ट्रक्चर स्पोर, तो उसको हम बोलते हैं exogenous spores. ठीक है, some common spores in fungi are asexual spores. जो कुछ asexual spores जो fungi में हमें देखने को मिलते हैं वो हैं, वो होते हैं zoospores, chlamydospores, oidia and aplanospores. ठीक है, zoospores होते हैं, chlamydospores होते हैं, oidia होते हैं और aplanospores होते हैं, जो हमें देखने को मिलते हैं फंगस के केस में।
ये वाला पॉइंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप फाइव स्टार देख के अपनी कॉपी में नोट कीजिएगा, जो मैं आपको अभी आगे बताने जा रही हूँ। The exception of the class Deuteromycetes sexual reproduction occur in all group of fungi. इसका क्या मतलब है कि ड्यूट्रोमाइसीट क्लास के अलावा सारी क्लास के फंगस ऐसी है जिनमें sexual reproduction क्या होता है, प्रेजेंट होता है, बट ड्यूट्रोमाइसीट्स में क्या होता है, sexual reproduction absent होता है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि जो ड्यूट्रोमाइसीट्स क्लास के मेंबर्स होते हैं उनमें क्या होता है, sexual reproduction क्या होता है, एब्सेंट होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि जो sexual reproduction होता है वो तीन प्रोसेसेस में डिवाइडेड है। पहला है plasmogamy, नेक्स्ट है karyogamy और third one is meiosis. Okay, plasmogamy में क्या होता है, the fusion of protoplasm of two compatible gamete और sex cell. Plasmogamy में क्या होता है, sex cells का क्या होता है, जो protoplast होता है उनका फ्यूज़न होता है। ठीक, plasmogamy में सिर्फ इतना ही होगा, जो टू sex cells हैं उनका क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म का फ्यूज़न होता है। Next one is karyogamy. Karyogamy में क्या होगा, कैरियो मीन्स nucleus. इसमें क्या होता है, जिन दो सेल्स का प्रोटोप्लाज्म का फ्यूज़न हुआ था, अब उनके अंदर दो nucleus हैं, उन दोनों nucleus का क्या होता है इस केस में फ्यूज़न होता है, तो उसको हम बोलते हैं karyogamy. ठीक है, and diploid zygote is formed, diploid zygotic nucleus is formed. Karyogamy हो जाएगी तो उसके बाद क्या होगा, डिप्लॉइड जाइगोट बनेगा। किसी फंगस के केस में ये देखा गया है डाइकैरियोटिक और dikaryotic phase देखा गया, dikaryon और dikaryotic phase देखी गई है, डाइकैरियो फेज देखी गई है। ठीक है, ये मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी आपको बताया था कि Basidiomycetes और एस्कोमाइसीट्स क्लास के जो मेंबर होते हैं उनके केस में हमें dikaryon देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, जो plasmogamy तो हो जाती है, ठीक है, बट karyogamy क्या होती है, थोड़ी डिले हो जाती है। The nucleus themselves arranged in dikaryon and karyogamy is much delayed. ठीक है, karyogamy क्या होती है, डिले हो जाती है, तो उसमें क्या होता है, न्यू जो दो अलग अलग nucleus होते हैं वो क्या होते हैं, अपने आप को एक सेल में अरेंज कर लेते हैं, तो हमें दो nucleus देखने को मिलते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, dikaryon. Di means two, karyon means nucleus. दो nucleus हमें वहाँ क्या होते हैं, देखने को मिलते हैं। तो इस फेस को, life-cycle के इस फेज को हम क्या कहते हैं, डाइकैरियो फेज, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं dikaryotization. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वन मार्क्स टू मार्क्स के केस में ये पूछा जाता है। ठीक है, या फिर शॉर्ट नोट आ सकता है, dikaryon क्या है या dikaryotization क्या है, डाइकैरियो फेज क्या है और कौन से फंगस में ये देखने को मिलता है, तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए। ओके, देन जो नेक्स्ट थर्ड प्रोसेस थी sexual reproduction की, वो थी meiosis. अब हमारा डिप्लॉइड जाइगोट जब बन गया है तो वो क्या होगा, उसमें क्या चलेगी, meiosis चलेगी, यानी कि रिडक्शनल डिवीजन चलेगा और जो हैप्लॉइड स्टेज थी वो वापस से क्या होगी, री एस्टेब्लिश होगी। तो उसे हम क्या बोलते हैं, meiosis. देखो अब हम डायग्राम के थ्रू समझते हैं। जो plasmogamy थी, plasmogamy जो थी यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा था, प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन हो रहा था। ये दो sex cells हैं या दो गैमेट हैं, एक एग होगा और एक क्या होगा, स्पर्म सेल होगा। तो उनके क्या होगा, प्रोटोप्ला उनका जो प्रोटोप्लाज्म है, ये जो प्रोटोप्लाज्म है एग का और ये जो प्रोटोप्लाज्म है स्पर्म सेल का, उन दोनों का क्या होगा, प्रोटोप्लाज्म का क्या होगा, फ्यूजन होगा। ठीक है, उन दोनों का nucleus क्या रहेगा, अलग रहेगा। मान लो एक का nucleus हमने ऐसे बना दिया, एक का ऐसे बना दिया, तो ये nucleus ऐसे रहेंगे दोनों अलग अलग, और ये क्या होगा, इनके प्रोटोप्लाज्म का क्या हो गया, फ्यूजन हो गया। तो इसी को हम क्या कहते हैं, plasmogamy. क्या बोलते हैं इसको हम, plasmogamy. और इसी स्टेज को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे अगर ये स्टेज कुछ लंबे समय तक रहेगी तो इस स्टेज को हम बोलते हैं dikaryon स्टेज। क्या बोलते हैं इसको हम, dikaryon स्टेज या फिर dikaryotic phase और या dikaryotization प्रोसेस। ठीक है, अगर ये जो स्टेज होती है लंबे टाइम तक रहेगी तो उसको हम बोलते हैं डाई। ये क्या स्ट्रक्चर दिख रहा है हमें, dikaryon, दो अलग अलग टाइप के हमें क्या दिख रहे हैं, nucleus देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, देन नेक्स्ट plasmogamy के बाद क्या था, karyogamy का स्टेप था। प्रोसेस कौन सी थी, karyogamy. Karyogamy में क्या होगा, nucleus का फ्यूजन होगा। अब हमारे पास ये स्ट्रक्चर था, दो अलग अलग तरीके के हमारे पास क्या थे, nucleus थे। अब क्या होगा karyogamy के टाइम पे, ये दोनों nucleus क्या करेंगे, आपस में फ्यूज करेंगे और कैसा स्ट्रक्चर बनाएंगे, एक जाइगोट। एक क्या बन गया हमारा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन गया या डिप्लॉइड nucleus बन गया। इसको हम बोलते हैं क्या, जाइगोट। ये किसके प्रोसेस, कौन से प्रोसेस का रिजल्ट था, karyogamy के प्रोसेस का रिजल्ट था जाइगोट बनना। ठीक है, अब जाइगोट बनने के बाद क्या होगा, इसमें क्या होगा, रिडक्शनल डिवीजन होगा। रिडक्शनल डिवीजन यानी कि meiosis, meiosis होगी, meiosis की साइकिल चलेगी। और उसके बाद क्या होगा, ये जाइगोट जो टू एन डिप्लॉइड जाइगोट था, ये कैसा जाइगोट था, डिप्लॉइड जो जाइगोट था वो क्या होगा, वापस से हैप्लॉइड में कन्वर्ट हो जाएगा और जो हैप्लॉइड स्टेज थी वो वापस से क्या हो जाएगी, री एस्टेब्लिश हो जाएगी। क्या हो जाएगी, री एस्टेब्लिश। ओके ओके बच्चों, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना अगर आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं। Okay, I will definitely try to make proper video on it. और मुझे बताइए आपको मेरी वीडियोस में क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या चीज़ अच्छी नहीं लग रही है, मैं क्या चीज़ और कर सकती हूँ। Okay students, so bye bye, take care.